Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे आ गए हैं, बहुत ज़्यादा पुरानी झाइयाँ हैं, उसे दूर करना चाहते हैं तो ये जो remedy है ना, आपके चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे झाइयाँ हैं उन्हें दूर करने वाली है। साथ में आपके कलर को फेयर बनाएगी। आपके चेहरे पे अगर धूप की वजह से टेनिंग है तो उसे भी ठीक करेगी। बहुत अच्छी remedy है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसे लगाने से आपके चेहरे पे फ़र्क आने लगेगा। तो बहुत अच्छी remedy है, ट्राई करना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इस remedy को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। तो इस remedy को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक आलू लिया है, जिसको मैंने छील करके धो लिया है। आपको धो के लेना है, ऐसे ही नहीं लेना है। तो एक आलू को छील करके आपको कट कर लेना है। और उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ आधा खीरा, इसको भी मैंने छील लिया है और अच्छे से धो लिया है, इसको भी कट कर लेना है। तो आधा खीरा लेना है, एक आलू लेना है। उसके बाद आधा यहाँ पे मैंने नींबू लिया है, उसको भी बीज वगैरह निकाल के साफ़ कर लिया है। उसके बाद मिक्सी में अच्छे से पीस लेना है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से पेस्ट बन जाएगा। उसके बाद आपको ये जो पेस्ट है ना, इसको लेना है पाँच चम्मच। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं पाँच से छः दिन के लिए तो आप ज़्यादा भी बना सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं पाँच चम्मच ले रही हूँ, थोड़ा ही बना रही हूँ। अगर आपको अपने हाथों पे लगाना है, गर्दन पे लगाना है तो ज़्यादा बना सकते हैं। पाँच चम्मच ये जो मैंने पेस्ट बनाया है ये लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच गेहूँ का आटा, जो कि सबके घर में होता है। गेहूँ का आटा जो है ना, हमारे कलर को फेयर बनाता है, दाग धब्बों को दूर करता है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ आधा चम्मच बेसन। बेसन भी हमारे झाइयों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इन दोनों को लेना है आधा आधा चम्मच। उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ी सी कस्तूरी हल्दी ले रही हूँ। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो यहाँ पे आप किचन वाली हल्दी ले सकते हैं। और जो मैंने ये पेस्ट बनाया है आलू का, खीरे का, नींबू का, ये जो पेस्ट है ना, हमारे चेहरे की जितनी भी झाइयाँ होती है पुरानी से पुरानी, उसे ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको ये कम लगे तो इसमें थोड़ा सा वो जो हमने पीस करके तैयार किया है आलू का, खीरे का, नींबू का पेस्ट, वो थोड़ा सा और मिला सकते हैं। ज़्यादा बनाना चाहिए तो ज़्यादा भी बना सकते हैं। अच्छे से सबको मिक्स कर लेना है। ये जो फेस पैक है ना, आपके चेहरे पे जितनी भी झाइयाँ हैं उन्हें ठीक करने वाला है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम को दूर करने वाला है, कलर को फेयर बनाने वाला है। तो हम जब धूप में निकल जाते हैं तो हमारे चेहरे पे टेनिंग हो जाती है। तो अगर आपके चेहरे पे टेनिंग है तो उसे भी दूर करने वाला है। बहुत अच्छी remedy है। आप इसे पाँच से सात दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। हफ्ते में कम से कम चार बार इसे लगाना शुरू कर दीजिए। बहुत अच्छी remedy है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर लेमन सूट नहीं करता है तो देखिए उसकी जगह आप आधा टमाटर ले सकते हैं। कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आपकी स्किन पे बहुत अच्छा फ़र्क आएगा। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसे किस तरह से लगाना है। तो फ्रेंड्स, इसे लगाने का तरीका भी बहुत आसान है। आपको अपने चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लेना है। उसके बाद इसे जैसे हम फेस पैक लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से पूरे चेहरे पे लगाना है। लगाने के बाद आपको क्या करना है, मसाज करनी है।
तीन से चार मिनट अच्छे से मसाज करें, पूरे चेहरे पे तीन से चार मिनट अच्छे से मसाज कर लें। मसाज इस तरह से करनी है, हल्के हल्के हाथों से ऊपर की तरफ, जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ बिल्कुल वैसे। उसके बाद आपको फिर से फेस पैक लगाना है। मसाज करने के बाद आपको अपने चेहरे पे अच्छे से फेस पैक की तरह पूरे चेहरे पे लगा लेना है। लगाने के बाद आपको इसे पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद अपने चेहरे को ठंडे पानी से धोना है। बहुत अच्छी remedy है, बिल्कुल वैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही लगाना है और इससे आपके चेहरे पे बहुत अच्छा गजब का निखार आएगा। साथ में जितनी भी झाइयाँ हैं, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। आपकी स्किन का कलर जो है ना अलग ही हो जाएगा, आपका चेहरा बहुत ज़्यादा ग्लो करेगा। तो आप इस remedy को ज़रूर ज़रूर ट्राई करना। अगर आज का वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर भी प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसे आप सबसे पहले देख पाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।